हाई फ्रेंड्स दिल्ली का ये फेमस पनीर मेयो सैंड्विच खूप सारी वेजी इसके साथ में आज हम बनाएंगे अपने घर पे इसका सुआद इतना लाजवाब था ना जब आप अपनी फ्रेंड्स और फैंबली मेंबर्स को इसको खिलाएंगे ना तो वो आपके खाने के दिवाने हो जाएंगे तो इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले पनीर को एक स्क्वार पीस में कट कर लिया था और एक पैन में बटर को गरम करके पनीर को सेक लिया था दोनों साइट से सौते करने के बाद पनीर को यहाँ पर मैंने इसमें पेरी-पेरी मसाला स्प्रिंक मसाला डाल कर भी आप इसको सेख सकते हैं उससे भी टेस्क बहुत ही अच्छा आता है यहाँ पर मेउनीज मैंने ले लिया था एक बोल में और उसके साथ में मैंने टमैटो केचप को मिक्स कर एक चमच चिली फ्लेक्स और एक चमच ओरिगेनो डाल कर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है इस मिक्स्चर को मैं दो तरीके से यूज करने वाली हूँ इसके लिए आप वीडियो को जरूर देखें एंड तक तब यह आपको पता चलेगा यहाँ पर कुछ वेजी मैंने ले ली थी कटा हुआ खीरा शिमलामेश कटे हुए प्यास और बॉइल किये वे कॉर्ण मैंने हाँ पर लिये थे अब यहाँ पर आज मेरे पास में multi grain bread available थी उसी से मैंने sandwiches को बनाया है आप चाहें तो white bread या फिर brown bread भी ले सकते हैं अब यह जो dip हमारी बच कई थी ना उसको भी मैंने sandwich पे अच्छे से spread कर दिया था और दूसरी side में मैंने butter लगा लिया था इसको दोनों side से हमें grill करना है इसलिए मैंने आप यह butter का इस्तमाल किया है अब जो veggies का mixture हमने बना के रखा था उसको हम bread पे spread कर देंगे और साथ में यहाँ पर खूब सारा mozzarella cheese के साथ में इसको हम टॉप कर देंगे वैसे तो grill किये बिना ही यह sandwich बहुत ही tasty लगता है को saute करके रखा था पेरी-पेरी masala के साथ में इसको यहाँ पर लगा देंगे और उसके उपर थोड़ी सी ketchup टाल करके अब बारी है sandwich को grill करने की मैंने ना पहले से ही sandwich maker को preheat कर लिया उसके बाद में यह sandwiches इसके अंदर रख दिये अगर आप चाहें तो तवे पर भी इनको सेख सकते हैं अगर आपके पास अगर grill pan है तो भी आप उसमें सेख सकते हैं इनको लीजिए हमारा sandwich बनकर एकदम तयार है बीच में से cut करके देखते हैं और देखिए यह cheesy sandwich कितना yummy लग रहा है ना और इसमें जो cheese है ना वो बहुत ही अच्छे से melt हुई है देख सकते हैं आप अच्छी layers आई है इसकी आप भी अपने friends and family members को इस recipe को share कीजेगा अगर वीडियो पसंद आए तो like कर दीजेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा मिलती हूँ आपसे किसी next video में bye bye thank you friends for watching